Hello everyone, this is Dinesh. I welcome you all once again in our YouTube channel AZAD HIGH SCHOOL. आज की हमारी वीडियो है Class 4th के स्टूडेंट्स के लिए from their subject real English, और रियल इंग्लिश की आज हम पोइम शुरू करने जा रहे हैं the big baboon. All right, तो चलिए इस पोइम को पढ़ना शुरू करते हैं। मेरी सभी स्टूडेंट्स से एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर, अंदर हम इस लेसन के, इस पोइम के जो कंप्रीहेंशंस के जो क्वेश्चंस हैं वो सारे इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो let us start without wasting any time. The big baboon is found upon the plains of Cariboo. यहाँ पे बेबून, बेबून वर्ड का मीनिंग क्या है? बेबून क्या होता है? एक लार्ज monkey जिसका एक बहुत लंबा फेस होता है। Means a large monkey with a very long face, उसको क्या कहते हैं? बेबून कहते हैं। अक्सर हमने अपने इर्द गिर्द या इंडिया में हमने देखा होगा कि हम बंदर तो देखते हैं, मंकीज तो देखते हैं, लेकिन इस तरह के मंकीज जो हैं वो इंडिया के अंदर नहीं फाउंड किए जाते हैं। The plains of Cariboo, second line है द प्लेन्स ऑफ Cariboo. इस तरह के जो मंकीज हैं जो बहुत बड़े होते हैं और जिनका फेस बहुत ज़्यादा लंबा होता है, वो जनरली प्लेन्स ऑफ Cariboo में पाए जाते हैं। प्लेन्स ऑफ Cariboo मीन्स मैदानी इलाकों में और Cariboo जगह में। Cariboo एक जगह है जो कनाडा में है, कनाडा की डि-, एक डिस्ट्रिक्ट है British Columbia, ठीक है। कनाडा में एक डिस्ट्रिक्ट है British Columbia, वहां पे एक जगह है Cariboo, वहां पे इस तरह के बंदर जो है वो पाए जाते हैं वहां के मैदानी इलाकों में। He goes about with nothing on a shocking thing to do. यहाँ पे पोइट क्या कहने की कोशिश कर रहा है? The shocking thing about the big baboon is that he goes about wearing nothing. कि ये एक बहुत ही शॉकिंग चीज़ है कि big baboon जो है वो कुछ भी नहीं पहनते हैं जब वो बाहर निकलते हैं या कहीं पे भी चलते हैं वो तो बिना कुछ पहने हुए निकलते हैं। तो ये पोइट को बहुत ज़्यादा शॉकिंग लगता है ये चीज़ देख के। If but if he dressed respectively, तो पोइट क्या चाहता है कि अगर big baboon can become a gentleman if he dressed up respectively, कि अगर big baboon जो है वो उसको अच्छे से ड्रेसअप किया जाए, उसे अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए जाएं, तो वो एक तरह से एक जेंटलमैन की तरह दिखेगा। And let his whiskers grow, और अगर उसके फेस के ऊपर और थोड़े ज़्यादा बाल आ जाएं, जस्ट लाइक बियर्ड। विस्कर्स क्या होते हैं? जो हम हमारे नाक के पास, नोज़ के पास और लिप्स के इर्द गिर्द जो, अ, हेयर्स होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? विस्कर्स कहते हैं। जहाँ फिर आपके बुक के ऊपर दिया हुआ है whiskers, the long stiff hair on the face of an animal, लंबे लंबे बाल जो, अ, किसी भी जानवर के फेस के ऊपर होते हैं उनको क्या कहते हैं? विस्कर्स कहते हैं।
और पोइट क्या कहता है कि अगर big baboon को एक अच्छा सा ड्रेस पहना दिया जाए और उसके चेहरे के ऊपर और ज़्यादा हेयर्स जो हैं वो ग्रो हो जाएं, how like this big baboon would be to mister so and so. तो इस तरह का जो big baboon है वो किस तरह से दिखेगा? वो बिल्कुल एक जेंटलमैन की तरह दिखेगा। उसे एक अच्छा ड्रेस पहना दिया जाए, उसके चेहरे के ऊपर थोड़े और बाल जो है वो बड़े-बड़े हो जाएं, तो वो एक तरह से पूरा का पूरा जेंटलमैन की तरह दिखेगा। तो ये थी हमारी पोइम द big baboon के बारे में, जिसमें पोइट जो है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है कि जो big baboon है वो बहुत, अ, बड़े मंकीज होते हैं और उनका फेस जो है वो बहुत बड़ा होता है और जो पाए जाते हैं कनाडा के डिस्ट्रिक्ट British Columbia के मैदानी इलाकों में। पोइट ये देख के बहुत ज़्यादा शौक होता है कि big baboon जो हैं वो, अ, अक्सर, अ, कुछ भी नहीं पहनते हैं। He goes about wearing nothing. All right, तो पोइट क्या सोचता है कि अगर big baboon को, अगर इन मंकीज को एक अच्छे तरह से कपड़े दिए जाएं, उनको अच्छे से, अ, ड्रेसअप किया जाए और उनके चेहरे के ऊपर और थोड़े बाल जो हैं वो ग्रो करना शुरू हो जाएं, तो वो जो big baboon है वो बंदर की तरह नहीं, एक जेंटलमैन की तरह दिखेंगे। तो ये थी एक short summary about the lesson the big baboon. आगे हम करते हैं इस लेसन के, इस पोइम की कंप्रीहेंशन पार्ट। फर्स्ट है आंसर दिस क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस के हमने आंसर्स देने हैं। Where does the big baboon live? Big baboon जो है वो कहाँ पे रहते हैं? ए ऑप्शन है in the mountains of Cariboo, in the Caribbean countries, upon the plains of Cariboo. तो ये का, इसका ऑप्शन क्या आएगा? सी पार्ट इसका सही आंसर है, upon the plains of Cariboo. Second है what does the big baboon wear? Leaves, nothing, old clothes discarded by people. तो big baboon ने क्या पहना हुआ होता है? कुछ भी नहीं, nothing, he wears nothing. All right. Third, what is shocking about the big baboon? Big baboon के बारे में शॉक करने वाली कौन सी चीज है? तो शॉकिंग वाली कौन सी चीज है big baboon के बारे में? कि उसने कुछ भी नहीं पहना होता है। तो आंसर क्या आएगा इसका? The shocking thing about the big baboon is that he goes about wearing nothing. All right. Fourth question, how can the big baboon become a gentleman? Big baboon जो है वो एक जेंटलमैन की तरह कब दिखेगा? तो कब दिखेगा? जब उसे अच्छे कपड़े पहना दिए जाएं और उसके, अ, जो फेस के ऊपर है वो थोड़े बाल जो है वो ज़्यादा ग्रो हो जाएं, तो वो एक जेंटलमैन की तरह दिखेगा। तो इसका आंसर क्या आएगा? The big baboon can become a gentleman if he dressed up respectively and let his whiskers grow. This is the solution of the question number fourth. Next fifth question है, why does the poet wish that the big baboon wore a respectable dress? Poet की ये विश क्यों है कि big baboon जो है वो एक रिस्पेक्टेबल ड्रेस पहने? तो इसका आंसर आएगा the poet wants to see the big baboon become a gentleman, so he wishes that he wore a respectable dress.
पोइट ये चाहता है कि big baboon जो है वो एक जेंटलमैन की तरह दिखे, इसलिए वो चाहता है कि big baboon जो है वो एक रिस्पेक्टेबल ड्रेस पहने। सिक्स्थ है, have you seen a baboon in a zoo, where are the types of monkeys you know. क्या आपने कभी बबून को देखा है, big baboon को देखा है किसी जू के अंदर? Where what are the types of monkeys you know, आप किस किस तरह के मंकीज के बारे में जानते हो? तो ये आंसर जो है वो आपने खुद से अटेम्प्ट करना है। अगर आपने जू के अंदर बबून को देखा है तो आप यस लिखेंगे, और कौन-कौन से तरह के मंकीज जो हैं वो आपने देखे हुए हैं ये आप, अ, इंटरनेट की हेल्प लेके आप इस क्वेश्चन को जो है वो अटेम्प्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है seventh, name some famous monkey characters from any stories you have read. कुछ फेमस monkey कैरेक्टर्स के बारे में बताना है जिनके बारे में हमने स्टोरीज पढ़ी हैं या फिर सुनी होंगी। तो जैसे कि मैं इसका आंसर आपको बता देता हूँ, सेवन्थ का आंसर है, अ, फर्स्ट है कला, के ए एल ए, जो टार्जन स्टोरीज के अंदर करैक्टर है monkey का। दूसरा है शिफ्ट, जो, अ, क्रोनिकल्स ऑफ नार्निया मूवी भी है, उसके अंदर शिफ्ट जो है वो एक monkey का करैक्टर है। उसके बाद एमी, ए एम वाई, जो कॉन्गो एक स्टोरी है उसके अंदर ये करैक्टर है। कपिश, अनंत पाई सीरीज जो है वो उसके अंदर कपिश जो है वो एक monkey का करैक्टर है। तो इस तरह के और कैरेक्टर्स जो हैं वो अगर आप जानते हैं तो वो अपनी नोटबुक के ऊपर आप उतार सकते हैं। आगे चलते हैं बी पार्ट की ओर, sounds and pronunciation. Say these words aloud and pay attention to, to the sounds the red letters make. इन नीचे दिए गए वर्ड्स को जोर से पढ़ना है और जो रेड लेटर में, रेड कलर में जो लेटर्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। जैसे paper, bamboo, cap, rug, cobbler, grey, pack, mug, take, dark, bright and saved. Alright, तो इसी के बेस के ऊपर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आएगा बी वन पार्ट वाला, से द फॉलोइंग वर्ड्स अलाउड। नीचे दिए गए जो वर्ड्स हैं उनको पढ़ना है हमने, and write whether the sounds of the letters in red are voiced और वॉइसलेस। और हमने ये लिखना है कि जो रेड लेटर्स हैं वो उनकी साउंड जो है वो वॉइस्ड है या वॉइसलेस है, मीन्स वो पढ़ते समय उनकी साउंड जो है वो आ रही है या नहीं आ रही है, उन लेटर्स की साउंड जो रेड कलर में है। Write V plus for voiced sounds, V plus लिखना है जिनकी साउंड जो है वो निकल रही है, and V minus for voiceless sounds, और वी माइनस लिखना है उन वर्ड्स के आगे जिनकी साउंड जो है वो नहीं निकल रही है। मीन्स जो डार्क रेड कलर में लेटर्स दिए हुए हैं अगर प्रोनाउंस करते हुए उन लेटर्स की साउंड नहीं आ रही है तो वी माइनस लिखना है, और अगर प्रोनाउंस करते वक्त उन रेड लेटर की साउंड आ रही है तो वी प्लस लिखना है। जैसे फर्स्ट है ब्रिटेन, ब्रिटेन के लिए क्या आएगा? वी प्लस आएगा, क्योंकि बी, ब्रिटेन, बी की साउंड जो है, जो रेड कलर में यहाँ पे लेटर है वो बी है और प्रोनाउंस करते हुए बी लेटर जो है वो उसकी साउंड आ रही है, तो क्या लिखेंगे इसके आगे? वी प्लस। सेकंड है कनाडा। अब कनाडा में क्या आएगा? वी माइनस। क्यों? देखिए सी की साउंड में के की साउंड आ रही है, तो सी की साउंड नहीं आ रही है यहाँ पे, तो इसलिए क्या लिखेंगे? वी माइनस। उसके बाद big, G B I G, big, G की साउंड आ रही है प्रोनाउंस करते हुए, तो वी प्लस लिखेंगे बिग के सामने। उसके बाद है प्राउड, प्राउड डी की साउंड जो है वो प्रोनाउंस करते हुए आ रही है, तो वी प्लस। रॉबर्ट, ठीक है, यहाँ पे टी की साउंड जो है वो वॉइसलेस है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? वी माइनस। उसके बाद सिंगर, ठीक है, सिंगर, सी की साउंड आ रही है ना कि एस की साउंड आ रही है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? वी माइनस। उसके बाद पुल, डबल एल की साउंड आ रही है प्रोनाउंस करते हुए, तो वी प्लस लिखेंगे। एन, ए की साउंड आ रही है तो वी प्लस लिखेंगे। पिक्चर, के की साउंड आ रही है ना कि सी की साउंड आ रही है, तो यहाँ पे वी माइनस लिखेंगे। उसी तरह से लास्ट पार्ट है जंगल, जंगल में जे की साउंड आ रही है तो वी प्लस लिखेंगे। गिफ्ट, गिफ्ट, इसमें एफ की साउंड जो है वो वॉइसलेस है तो वी माइनस लिखेंगे। ग्रामर, इसमें डबल एम की साउंड आ रही है तो वी प्लस लिखेंगे। उसके बाद बी टू पार्ट है, given below are some words that have three sounds each. नीचे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जिनकी तीन साउंड्स है। Identify the voiced and voiceless sounds in them. हमने इसमें वॉइस्ड और वॉइसलेस साउंड्स को आइडेंटिफाई करना है and write their pattern as shown below, और उनके पैटर्न को नीचे लिखना है। Remember that all vowels are voiced. ये ध्यान रखना है कि जितने भी वॉवल्स होते हैं ए आई ओ यू, वो सारे के सारे क्या होते हैं? वॉइस्ड होते हैं, मीन्स वो जो है अपनी साउंड जो है वो देते हैं। ऑलराइट, जैसे tree, V minus, V plus और वी प्लस लिखा हुआ है। Map, V plus, V plus, V minus लिखा हुआ है। उसी तरह सन के लिए लिखेंगे वी माइनस, वी प्लस और V plus. Alright, bake, V plus, V plus, V minus. Read, V plus, V plus, V plus. Free के लिए V plus, sorry V minus, V plus, V plus. And fifth Rome, V plus, V plus and V plus. ये था हमारा बी टू पार्ट। तो इसी के साथ ये वाली पोइम जो है वो आज ख़त्म होती है आपकी। लेसन टेन जो है वो आपका कंप्लीट होता है along with all the comprehension questions. तो आई होप बच्चों आपने इस लेसन को एंजॉय किया होगा, इस पोइम को एंजॉय किया होगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much and have a nice day.